film इंडस्ट्री में film हिट है या फ्लॉप है ये बताने का फिल्म मेकर्स का एक तरीका है कि film को क्रिटिक ने कितने स्टार दिए हैं और क्रिटिक को ये film कैसी लगी है। अक्सर होता यह है कि क्रिटिक अगर film को अच्छी कहता है तो लोग उसकी राय पर उस film को देखने जाते हैं, फिर चाहे लोगों को वो film पसंद आए ना आए। ऐसे भी मामले सामने आए हैं जहां पर Critics को पैसा देकर अच्छा review करवाया गया है। ये इस इंडस्ट्री में होता है और कई बार इस तरह के खुलासे हुए हैं। ऐसे में कैसा हो कि पब्लिक से ही film का review करवाया जाए, क्योंकि पब्लिक जो है वो बाहर की है, इंडस्ट्री कैसे काम करती है उन्हें नहीं पता। कई बार इंडस्ट्री में एक नॉर्मल film की भी हाइप करवाई जाती है, जैसे कि नॉर्मल सा प्रोजेक्ट है, लेकिन अगर salman khan बोलेगा कि ये अच्छा है, ये देखो, तो लाखों लोग उसे देखने जाएंगे, तो उसका बहुत फर्क पड़ता है। ऐसे में अगर पब्लिक बोलेगी सामने आकर कि ये film कैसी है तो वो ज़्यादा फिल्टर्ड और ज़्यादा सही सटीक review होगा। यही कारण है कि हमारे चैनल Bollywood Thikana, जिसके पास तेरह लाख सब्सक्राइबर्स है, उनसे हमने film gangubai kathiawadi को review करने के लिए कहा, हमने Stars देने के लिए कहा कि आप film gangubai kathiawadi को कितने स्टार देते हैं। इस पोल में हमने पांच ऑप्शन रखे, एक स्टार, दो स्टार, तीन स्टार, चार स्टार और पांच स्टार। अब जहां बॉलीवुड इंडस्ट्री में film gangubai kathiawadi को ज्यादातर Critics ने साढ़े तीन से चार Stars दिए हैं, वहीं यहां पर आपको बता दूं कि पंद्रह हजार लोगों ने वोटिंग की है और इन पंद्रह हजार में से सोलह परसेंट लोगों ने पांच Stars दिए हैं gangubai kathiawadi को। वहीं नौ परसेंट लोगों ने gangubai kathiawadi को चार स्टार दिए हैं। ग्यारह परसेंट लोग मानते हैं कि film तीन स्टार के लायक है। वहीं छह परसेंट लोगों ने इस film को दो स्टार दिए हैं और सबसे ज्यादा वोटिंग मिली है एक स्टार को, यानी कि अट्ठावन परसेंट लोगों ने एक स्टार की वोटिंग की है कि सिर्फ एक स्टार के लायक है ये film. और वो स्टार भी कह सकते हैं कि ओवरऑल संजय लीला भंसाली, ajay devgn, विजय राज, इन सब को लेकर। तो जहां एक तरफ film को बड़ा बताया जा रहा है कि alia के करियर की सबसे बड़ी ओपनर है, film में alia ने बहुत मैच्योर एक्टिंग की है, film इतनी बड़ी हिट है, वहीं जनता का क्या रिजल्ट है वो आपके सामने है। आपको क्या लगता है, क्या जनता वाला ये review ये बिल्कुल सटीक है या जो Critics review देते हैं, जो film इंडस्ट्री में उठते बैठते हैं, जिनकी दोस्ती है film एक्टर्स के साथ, film मेकर्स के साथ, वो लोग review सही देते हैं? कमेंट सेक्शन में आप ही बताइए।